नीन की समस्या को कर देंगे जड़ से खतम, जानिए क्या करना चीए? आज बात करते हैं इनसुनिया के बारे में करीब करीब 10 से 20 प्रतिशत लोग अम आबादी में नीन की समस्या से गरस्त है और नीन की उनको समस्या है कुछ लोग बलते हैं कि हमको नीन जल्दी आती नहीं है जब बेड़ पर लेटे जल्दी नीन जाती फिर करवटे बदलते रहे इधर से उदर उदर से इधर करते रहो कुछ लोग बलते हैं मगर नीन बिच में खुल जाती है और एकदम फ्रेश हो जाएंगे और फिर सभरे तक आना जाना आना जाना निन का चलेगा और फिर सभरे फ्रेशनय लगतर आपी नीन होई नी तीसरा है कि नीन आती ही है रहती भी है मंगर सबर जल्दी खुल जाती है और बात में फिर लगती है तो एक को प्राबलम है ऑंसेट का दूसरे को problem है maintenance का कि maintenance नहीं होती है नीन और तीसरे का problem है early morning का कुछ लोग नीन का इस्तेमाल मतलब नीन ने आती है तो sex का इस्तेमाल करते हैं तो यह sex कर लो उनको अच्छी नीन आ जाती है sex की नहीं किया तो आती नहीं है मतलब वह sex के लिए नीन का नीन की दवाई है जो लोग उनको shift duty है na shift duty तो उनको यह नीन का problem आते रहता है वैसी दिमाग के उपर बहुत तनाव है stress है और कोड के से चल रही है पती-पत्नी का पट्टा नहीं है घर में कोई बीमार है financial problem है अब trust है दिमाग मांसिक आगात हुआ है कोड के से चल रही है तो यह दिन का problem आते है फिर नीन जली आती नहीं है फिर उमर कही साब से पचपन साथ के बाद में लोगों को जल्दी नीन ने आती है जल्दी खुल जाएंगी इनके बच्चे एकदम छोटे वो मा को problem रहता है कि बच्चा जल्दी दे उठ जाता है और उनका नीन बच्चे के नीन के साथ-साथ मैच करना पड़ता है पच्छ लोगों को फ्रेश लगता नहीं सुभ उतने के बाद में काम करने की इच्छा नहीं होती है उत्पादन अक्षमत हा कम ऊरती है उबासी आती है कंटीनियोसलिए बासी ती करते जा रहे है उबासी आ रहे है कॉंसेंट्रेशन नहीं होता काम करने में फिर दिन में निन आती रहती है मोटा पहता है लोगों को क्या करते कि निन निया फिर खाते रहते हैं कोई लोगों को निन निया तो बीपी का प्रॉब्लम रहता है ज्यादा ब्लेड पेशर बढ़ जाता है तो ऐसे इसमें फिर नीन के प्रॉब्लम से यह सब बीमारी होती रहती है, बीमारी मांसिक बीमारी यह होती है न सबसे पहले प्रॉब्लम जो होता है, नीन का आफ होना, नीन का नहीं आना, सबसे पहला प्रॉब्लम, तो अभी इसमें होता जाए कि नीन फिर दिन में आती है लोगों को फिर दिन में कॉफी पीते जाएंगे, चाय पीते जाएंगे, एक के पीछे, कि लिए ना रही है, काम तो करना पड़ रहा है, फिर लोग कॉफी एडिक्ट बनते है, चाय के एडिक्ट बनते है, सिगरेट के एडिक्ट बनते है, ऐसा करते रहे थे लोग, और वैसे इसे भी ओट पुट बहुत कम होता है, अब इसके लिए करना क्या है, यह सब प्रॉब्लम में तो करना क्या है, तो करना यह है कि आपने दवाईयां अब इसके लिए अब आप एक गुली लेते हैं, एक दिन बाद में आपको दो गोल लग सकती है, और एक दिन बाद में आपको तीन गोल लगेंगे, मतलब डोस बढ़ता जाता है, अडिक्शन होते रहता है, तो जितना हो सके उतना दवाईयां मत लो, मगर अभी बहुत ही 80-85 है, ऐसे भी लोग आते हैं, फिर मैं बोलता हूँ ठीक है, अभी कितने दिन जिना है और चलो लेने दो दवाई, दवाईया लेकिन अच्छे आती ने सुने दो, कोई प्राब्लेम ने, कितना एडिक्शन होंगा, कितने साल जिना है, पता नहीं, मगर 35-40 साल गाया और न से बशना है, इसलिए दवाई जितनी कम खा सकते या नहीं खा सकते उतना अच्छा है, फिर दिन अच्छी करने के लिए कि जीवन शेली में बदल करना पड़ेगा, रेगिलर हैबिट्स, मैं बलाई, समय पे खाना-खाना, समय पे काम पेसे आना, समय पे सोना और समय पे पेसे बदल को आज नहीं आजे न, उसका क्या, तो समय आपको आज रात को नहीं आए, तो फिर कल सेवरे दिन में भी सोने का नहीं है, ठुटि निकालो, आराम करो, फिर रात को इतनी नहीं आ जाएंगी कि आपको फटाक से बेड़ पर लेटली नहीं आ जाएंगे, क्योंक को साइकल ठीक नहीं तब तक तो जीवेंशेली में रेगुलेरिटी नंबर एक नंबर दो मोबाइल कवापर पाथ को सोने के तीन घंटे पहले से बंद करना चे नोटिफिकेशन बन टिंग टॉंग बन स्क्रीन टाइम बन तीन घंटे पहले टीवी नहीं एकसाइटमेंट की कोई यूट्यूब देख रहे है टीवी देख रहे है एकसाइटमेंट की स्टोरी है मुवी है पहुछ जादा वायलन्स है दुख है इमोशनल स्टोरी है बिलकुल नहीं देखने का रेगुलर एक्जरसाइज अच्छा वैम करते हो ठच जाते तो नहीं आ मैं बामसा के बाद में और में किरा को पियां कि शार के बाद में करता है काफीएवी या नहीं को बता यूत नहीं शकुछ लोग को में इडवाईज करते हैं ऑफिंगुना जाए जीना तो बाथ लेना मुट о या वही बेड़ पर और वहीं जागена या पादने का ना आप जगह बदल देते तो नीन डिस्टब हो जाती है, एकदम डिम लाइट होना, शान्त जगह होना, वो कमरे में टीवी चालू है, लोग बढ़ बढ़ कर रहे हैं, बाते कर रहे हैं, आना जाना कर रहे हैं, नेजरली आपकी नीन डिस्टब हो जाएगे, हिपनो थेरपी से अच्छी नीन आती है, मेरे बहुत सारी वीडियोस है कि आप सुगए बेड़ पर एयरफोन लगा दिये और सुन रहे है, हिपनोटिक सेशन, तो सोते सोते आपको नीन लग जाएगे, टेंशन मतलो, मेरी डेशन से भी अच्छी नीन आती है, और जब तक आपको नीन आती न जाना नहीं, बेड़ का इस्तिमाल सिर्फ दो काम के लिए, एक सिर्फ नीन के लिए और एक सेक्स के लिए, बागी बेड़ पर जाने का नहीं है, कि बेड़ पर बेड़ है, किताबे पढ़ रहे, टीवी देख रहे, यूट्यूब देख रहे, हैना ऐसा कुछ भी नहीं करन होना है बेड़ पर तो बेड़ का कंडिशनिंग ऐसा होना चाहिए कि आप बेड़ पर सोते तो निना गई कंडिशनिंग है बहुत लोगों को मैं क्या करता हूं बोलते यार गुली तो नहीं होना वर मैं गौत लोगों गुली देता हूं बोलता हूं कि आप ऐसा करो तक्या की नहीं dicho एक तसलिय कि निय तो गुली मेरे पास में था बस्व गुली रखना उसके ला जा सिरीय घर खना थी मुषा यहा वूना चाहर। तो उसके बिचाल पीछिटेंब्रतप सबतैकं है। पandy to gerçek र brother, आप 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 आकर दो कि आप को उससे करें कि यह…. कि जैसे हम बोलते किacy कि स्री राम का नाम लो, राम-राम- राम-राम- एंगेचार राड़ बार बुलो तो उसमें वो मन गुता रहता है और फिर निन कभ लगती मालूम भायता। चैवातारा वीचाराता वीचार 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 आते टेंशन आता हार्टबीट बनेंगी रिश्पिरेशन बढweise और फिर उसमें स्टिरोइड सीक्रेशन होंगा एड्रेनलीन सीक्रेशन होंगा और उससे निन गाया खो जाती है तो मैं लोगों को बोलता हूँ कि आप ऐसा करो कलपा ना करो बेड़ पर लेटे लेटे को है कि आपल किनारे हो वह रेत में अपने लकडी से सौ लिखा पानी कि लहार आई पानी कि ल सबते हैं रोगई और वह में लाई एंप पर समय लूप सो लुपानदा जो है किन्निरी नीनिरी नीनि хороший ुशरी नीन नी करवडे बदल स्ची दर अगुदर ओधर नीन नीन सी अगे पौने बारा, बारा, वारा, साड़े बारा, एक ऐसा देखते रहेंगे तो निन आती नहीं So, whatever you resist it persists निन आनी रही जो आनी रही जो निन आएंगे नहीं तो निन की रहा मत देखो, मतलब आप निन की पीछे जाएंगे तो निन नहीं आएंगे निन्य आपके पीछा आने को ना कि अगए कब भेड़ पर आता और कब में इसको लेपट के ले लिती हूं अपने बाहों में मतले इस तरह का होना चे तो निन के रहा मत देखो निन्य आपकी रहा देखना चे कब भेड़ पर आता है तो इस तरह का आप इलाज करेंगे तो definitely न दबाई चल रही है और वो दबाई से ब्रेन को excitement मिल रही क्या और उसके वुझे से निन ने आरी क्या तो दबाई बदल दाल उसका timing बदलो क्योंकि बहुते दबाई ऐसे कि वो ब्रेन को stimulate करती है और पिर आतो निन निन आती तो दबाई बदलना पड़ेगा तो आपकरते ह तो अच्छा हो जाएंगा और यह दि आपको बिना कुछ बजय नीन नी आ रही है, तो डेफिनिटी दॉक्टर को कॉंटेक करो, क्योंकि बिना कुछ बजय नीन नी आ रही है, वीचार बहुत आ रहे है, तो दवाई लीन पड़ेगी, क्योंकि नीन आपके होती है, 7-8 घंटे नीन अच्छे होती है, तो आपको मानसिक बिमारी नहीं होगी, नीन नहीं नहीं आ रही है, इसका मतलब कुछ तो भी घड़ बढ़ हो रहा है, और 2-3 नीन, 4 दिन नहीं नहीं आए तो घड़ बढ़ हो जाएंगा, आपको डिप्रेशन, एंग्जाइटी, टेंशन, कोई न कोई कारण से आप 4 गंटा सो भाय, दूसरी दिन जयादा करो, टोटल लगा हपते भर में 49 अवर्स नीन एवरेज में होनी चाहिए, तो आपको अच्छा लगा तो तमाम लोगों को शेयर करो, क्योंकि नीन का प्रब्लेम बहुत लोगों को है, नीन अच्छे हो जाएंगे अपनी देश की प्रॉडक्टिविटी बढ़ जाएगे, लोगों की बढ़ेंगे तो देश की बढ़ेंगे, और हम जो चाहते हैं कि हमारी अर्थवेवस्ता जो आज 5 नंबर पे है, दुनिया में वह एक नंबर पे चले जाएंगे, सिर्फ नीन का प्रब्लेम ठीक कर लिया अच्छा लागा तो शेर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, अब आपका ख्याल रखेगा, आपके परिवार का ख्याल रखो, क्योंकि आप बहुत बहु मुल्या, थैंक यू बेरी मच्छ पत्रब़ मुल्या थीक का उनल रखेगा, अब आपके अ जाएंगे, क्योंकि आपके वाद भाया में, भीक का जाएंगे, आपके पानस्टाइब का लिका तू कर लिए सिर्फ भागा, बहुत रखेगा रखेगा, अबेरी मुल्या है। झाल झाल झाल